ग्रान अक्षात्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रो साधर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अचारे धर मिंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं डेनिक राशिफल यह राशिफले 19 अप्रेल 2022 मंगलवार का दिन है वैशाक महा के कृष्णबक्ष की तरतियाती थी है लेकिन इस दिन चंद्रोदय व्यापिनी चतूर्थी होने से गणेश चतूर्थी का महा पर्व रहेगा यहने जो भक्त जन माताएं बेहने प्रतियक महा के कृष्णबक्ष की चतूर्थी का अवरत करते हैं उनको इसी दिन चतूर्थी का अवरत करना चाहिए संकर्ष्टी गणेश चतूर्थी का पर्व इसी दिन रहेगा चंद्रोदय जो की रात में 9 बच करके 42 मिनिट पर होगा अनुराधा नामक नक्षत्र होगा तथा वरश्चिक रासी में चंद्रमा बिद्यमान रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो उत्तर दिशा में रहेंगे इसलिए उत्तर दिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारणवस उत्तर दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा अवश्यक हो तो गुड़ खा करके यात्रा आरंब कर सकते हैं राहुकाल जो कि दो पहर तीन बजे से आरंब होकर के साड़े चार बजे तक रहेगा राहुकाल के दोरान कोई भी शुबिया मंगली कारिक्रम आपको संपन्न नहीं करना चाहिए हाला कि राहुकाल का नणे आप अपने ख्षेत्र के पंचांग अत्वा केलेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई खेत्रों में माना जाता है और कई खेत्रों में नहीं भी माना जाता है देनिक ग्रह गोचर के दिए हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जो की मेश रासी में वहीं चंदरमा वर्ष्चिक रासी में मंगल ग्रह कुम्ब राशी में बुद्ध ग्रह मेश रासी में देव गुरु व्रहस पती जो की मीन राशी में शुक्र ग्रह कुम्ब राशी में शनिदेव मकर राशी में राहू मेश में तथा केटू ग्रह तुला राशी में विराजित रहेंगे इस देनिक ग्रह गोचर के अनुसार मेश मितुन सिंग तुला धनु एवं कुम्भ ये छे राशियां सबसे अधिक भागिशाली रेने वाली है देन इन के लिए लाप प्रसिद्ध होगा धन लाप के साथ साथ कारिक्षितर में उन्नाती और प्रगती के भी उत्तम अउसर इनको प्राप्त हो सकते हैं कुल मिलाकर के इन छे राशिवालों के लिए देन सबसे विशे साबित होगा अब हम आपको मेंस से ले करके मीन सभी भारा राशिवालों का देनिक राशिफल बताने जा रहे हैं हमारे इस ज्यानवर्धक वीडियो को अंते तक जरूर देखिएगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेंस रासी की इस्थाई संपर्टी प्रापर्टी के लेंदेन संबंदी कुछ लाबदायक योजनाएं बनेगी घर के बदलाव संबंदी विशे पर भी मातुपूर्ण चर्चा होगी रुके होए अटके होए काम पूरे होंगे अधिकतर समय मन और अंजन तथा परिवार के साथ मोज मस्ती संबंदी गती विदियो में व्यतीत होगा और उपाई के रूप में मा दुरगा के मंदिर में लाल फल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की जीवन को सकारात्मक नजरिये से समझने की कोशिश करे इससे आपके अंदर चल रही कई गलत फेमिया सुलच जाएगी धर्म और अध्यात्म के प्रति आपका बड़ता विश्वास भी आपको शांती और मांसिक सुख प्रदान करेगा बच्चों को अपनी पड़ाई में और अधिक ध्यान देने की आऊशकता है इसलिए फालतू की गतिविदियों से अपना ध्यान ठाए किसी नजदी की मित्रे या रिस्तिदार से मामूली बात को लेकर के वैचारिक मदवेद उत्पन हो सकते हैं इसलिए किसी भी बात को ज़्यादा तूल न दे और उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि आप सफेद रंग की कोई भी मीठी वस्तू जैसे मिस्री या शकर खाकर के घर से निकलते हैं तो आप का देन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की घर में रिष्टदारों का या महमानों का आगमन होगा तथा आपसे विचारों का आदान प्रदान घर के वाटावरन को खुश्णुमा बनाएगा अपने महत्तुपूर्ण काम आप निप्टाने का प्रयास करेंगे युवाओं को आपसी वारता लाप से अपनी किसी समस्या का समाधान मिल जाएगा बच्चों पर कठोर नियंतर न रख करके मित्रवत व्यभार रखे इससे आसानीशे वे अपनी समस्याओं के आपके साथ शेयर कर पाएंगे और उपाई के रूप में हरी सबजी का दान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका आसमानी होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की मन और अंजन और हास परिहास में आपका समय वितित होगा हलका फुलका आराम करने का आउसर भी आपको मिलेगा उर्जा से आप भरपूर महसूस रहेंगे घर की जर्वत संबंदी कारियों में आपकी विस्ता बनी रहेगी बच्चों के साथ उनके क्रिया कलापों में रुची जाहिर करना उनके आत्म इश्वास को और अधिक बढ़ाएगा घर की किसी महत्वपूर्ण वस्तू के खोने या चोरी होने की संभावना किसी पर इलजाम लगाने से पहले अच्छी प्रकार से परताल अवश्य करे और अपनी वस्तूओं को समभाल कर रखे ओफिस के कुछ कामों को घर पर भी समय आपको देना पड़ सकता है और उपाई के रूप में भगवान गणेश जी के मंदिर में यदि आप लड़ू चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग पीला होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की पारिवारिक सदस्यों की सुक्स विधाओं का ध्यान रखने के प्रति आपका पूर्ण समर्पन भाव रहेगा किसी सामाजिक गतिविधी में आपका महतुपूर्ण योगदान होने की वजह से आप सम्मानित होंगे कोई आर्थिक परिशानी होने से आपके मित्र आपकी मदद के लिए ततपर रहेंगे परंतु कभी कभी आपके विचारों में बहुत अधिक वहम वा संक्रिनता परिवार के लोगों के लिए परिशानी का कारण बन सकती है इसलिए अपने व्यवहार व विचारों में लचीलापन बना कर रखना अति आवश्यक होगा और उपाई के रूप में घर से निकलते समय एक लॉंग या फिर इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई सावित होगा अपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग अपका कैसरिया होगा अब हम बात करते हैं कन्या राशी की किसी समय से भी संस्था में आपका विशेष योगदान रहेगा जिसकारण आपको मानसमान वा यश्ट भी प्राप्ती होगी आपके अपनी व्यक्तिगत काम काफी हद तक सुचारू रूप से संपन होते जाएंगे अटके हुए रुके हुए काम भी आपके पूर्ण हो जाएंगे रुका हुआ पैसा भी आपको अचानक प्राप्त हो सकता है कोई अचानक ऐसी खुशकबरी मिलेगी जिसका बहुत दिनों से इंतजार था उस कारण से परिवार में अच्छी खुशियां व्याप्त होगी और किसी अंजान व्यक्ति के विवाद में बिलकुल न पड़े क्योंकि उसकी वज़े से आपको परिशानिया उत्पन न हो सकती है उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि आप मिठाई के रूप में कोई भी मिठी वस्तु खा कर निकलते हैं तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका नीला होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की आज किसी भी गती विधी में दिल के बजाए दिमाग से काम लेना आपके लिए अधिक फायदेबन साबित होगा निकट संबंदियों के साथ प्रापर्टी को लेकर गंभीर और लाब दायक चर्चा होगी घर में कोई धार्मिक आयोजन संपन हो सकता है काम की अधिक्ता की वजह से स्वाभाव में चिर्चड़ापन रहेगा जिसका असर परिवार की विवस्था को खराप कर सकता है अपने स्वाभाव को सकारात्मक बनाए रखने के लिए आपको पॉजेटिविटी बहुत आवश्यक होगी तथा सकारात्मक लोगों के साथ चर्चा करेंगे तो निष्टे ही आपके स्वाभाव में एक सकारात्मक आपको नजरिया महसूस होगा और उपाई के रूप में भैवान विश्णू जी के मंदिर में कोई भी फल चड़ाना आपके लिए शुप्फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं वरश्चिक रासी की घर के बड़े बुजुर्गों तथा वरिष्ट व्यक्तियों के साथ कुछ समय आपका वेतित होगा उनके अनुभवों को आत्म साथ करना आपके जीवन को कुछ सकारत्मक पहलियों से अउगत कराएगा बच्चे भी अनुशासित तथा आज्याकारी रहेंगे स्वास्त में हल्की पुल्की परिशानी रहने की वजह से आपके कुछ काप अधूरे रह सकते हैं परन्तु तनाव को अपने उपर हावी न होने दे परिवारिक व्यक्तियों का उचित सहयोग आपको चिंता से मुक्त रखेगा अर्थिक स्थिति में सुधार होगा, धनलाब होगा, नए काम की आप योजना बनाएंगे तथा जो काम बहुत दिनों से अधूरे या अटके पड़े हैं, उनमें भी आपको सुधार महसूस होगा उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि किसी भी गरीब व्यक्ति को दूद का या दहीं का दान आप करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक नो होगा, भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की, राजनेतिक गति विदियों से जोड़े मित्र आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होगे तथा उनके साथ लाबदायक मुद्दो पर विचार विमर्श होगा, समय का भरपूर फाइदा उठाए, मरोरंजन संबंदी कारियों में आपका समय बेतित होगा, अपने व्यक्तिगत कारियों में किसी बहारी व्यक्ति को शामिल न करे कोई आपकी गती विधियों का नाजाईस फाइदा उठा कर आपको नुकसान पहुचा सकता है, बच्चों की गती विधियों पर तथा उनकी संगत पर आपको नजर रखना बहुत आवश्यक होगा, और उपाई के रूप में यदिया भगवान विश्नु जी के मंदिर में क कामाजी कारिकरताओं के साथ उनकी गती विधियों में पूरा सहयोग करना आपको महत्वपून मुकाम हासिल करवाएगा, आपके व्यक्तित्व के सामने आपके विरोधी परास्त हो जाएंगे, कहीं से कोई ऐसी खुशकबरी मिलेगी जिससे परिवार में खुश्यों का मा कारियल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक पांच होगा, भागिशाली रंग आपका हरा होगा, अब हम बात करते हैं कुम्ब राशी की, अपना अधिक्तम समय आप अपने घर के अटके हुए रुके हुए कारियों में व्यतित कर रहेंगे, जिनके विशय में आप कुछ कारिभी संपन्न करेंगे, और संतान संबंदी कोई चिंता आपको परिशान करेगी, कोई खुशकबरी ऐसी मिलने वाली है, जिसे आपकी चिंताएं लगभख समाप्त हो जाएगी, उपाई के रूप में, यदि आप काले तिल शंकर भगवान के मंदिर में चड़ाएंगे, तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक साथ होगा, भागिशाली रंग आपका जामूनी होगा, अब हम बात करते हैं मीन राशी की, आज आपका अधिक्तम समय पारिवारिक लोगों के साथ व्यतीत हो भावनात्मक संबंद और अधिक मजबूत होगे, आपकी जो शंकालू या जित की प्रबत्ती है, उसको परिवर्तन करना चाहिए, थोड़ा सा व्यवहार में लचीला पन रखना बहुत आवश्यक होगा, और उपाई के रूप में चट के उपर पक्षियों को दाना डालना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, और आपका भाग गिशाली अंक एक होगा, भाग गिशाली रंग आपका औरेंज होगा, तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाय तर था भाग गिशाली अंक और भाग गिशाली रंग हमने झाले हुआ है